बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद और आप देख रहे हैं Asad Electrical. आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं MPU पर, यानी कि Speed Sensor के ऊपर, कि ये कैसे काम करता है, इसकी adjustments क्या होती हैं और इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं MPU। MPU को हम क्यों कहते हैं? इसका मतलब होता है Magnetic Pickup. MPU यानी कि Magnetic Pickup, या इसको Speed Sensor भी कहा जाता है। तो नाम से जाहिर हो गया कि ये स्पीड को सेंस करता है, स्पीड को सेंस करने वाला सेंसर है। अगर हम बात करें इसकी कंस्ट्रक्शन के ऊपर सबसे पहले, तो इसकी कंस्ट्रक्शन बहुत सिंपल होती है। इसमें एक मेटल की या किसी भी कंडक्टर की राड होती है, उसके ऊपर यहाँ पर कॉइल लिपेटी हुई होती है हमने, उसके दो सिरे हम बाहर ले लेते हैं। इसके अंदर एक परमानेंट मैग्नेट का पोल पीस लगा दिया जाता है, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है। अब परमानेंट मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड इसके अराउंड में हमेशा मौजूद रहती है। अब इसके हम वर्किंग प्रिंसिपल पे बात कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने ग्रीन कलर से मैग्नेटिक फील्ड बना दी इसके अराउंड में, जो कि हर वक्त मौजूद है, चूँकि ये एक परमानेंट मैग्नेट का पोल पीस लगा हुआ है। हमारा जो फ्लाई व्हील होता है इंजन का, फ्लाई व्हील के और भी बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन उन पर अभी हम बात नहीं कर रहे। तो फ्लाई व्हील का एक मेन पर्पज़ जो है वो MPU के लिए होता है। इसके ऊपर टीथ बनाए जाते हैं, जैसा कि आपको नज़र आ रहे हैं। इनको हम फ्लाई व्हील टीथ कहते हैं, जो कि मेटल के होते हैं, यानी आयरन के होते हैं या किसी भी कंडक्टिव मटेरियल के हो सकते हैं। अब जब इंजन रुका हुआ है तो यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा है। जब इंजन को हम क्रैंक करवाते हैं, चाहे वो डीसी मोटर्स के ज़रिए हो या एयर स्टार्टर्स के ज़रिए हो, तो इंजन का फ्लाई व्हील जो है वो घूमना शुरू होता है। तो जब ये घूमना शुरू होता है तो आप गौर से देखेंगे तो एक एक टीथ जो है हमारी MPU के बिल्कुल स्ट्रेट पर आता है, यानी कि उसकी बिल्कुल सीध में आता है और इसकी बनने वाली मैग्नेटिक फील्ड को कट करना शुरू करता है। तो जब भी मैग्नेटिक फील्ड को कोई कंडक्टर कट करेगा तो क्या होता है, वहाँ पर फैराडे लॉ आ जाता है, Faraday law of electromagnetic induction. तो MPU का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो भी Faraday law of electromagnetic induction है। जैसा कि जनरेटर में एसी सप्लाई प्रोड्यूस होती है, तो MPU को हम छोटा सा एसी जनरेटर भी कह सकते हैं। अब क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड ऑलरेडी मौजूद है, कॉइल ऑलरेडी मौजूद है और हमारे जो फ्लाई व्हील के टीथ हैं वो कट करना शुरू हो गए हमारी इस मैग्नेटिक फील्ड को। तो इसके अंदर जो कॉइल है उसमें वोल्टेज प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएंगे, जो कि हमें इसके दो तारों पर मिलेंगे। तो वोल्टेज कौन से प्रोड्यूस होंगे, जाहिर सी बात है कि एसी प्रोड्यूस होंगे, कभी भी डीसी प्रोड्यूस नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर घूमते हुए कट कर रही है मैग्नेटिक फील्ड को, तो एसी वोल्टेज प्रोड्यूस होंगे, उसमें Frequency भी होगी उसकी एक अपनी। तो अब ये स्पीड को किस तरह सेंस कर रहा है, जितने नंबर ऑफ़ टीथ जो है इसको कट करते जाएंगे उसके हिसाब से ये Frequency को मेजर करेगा, उसके हिसाब से ये आगे सिग्नल सेंड करेगा। तो ये बात हम पहले बता चुके हैं कि स्पीड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टू the Frequency. तो जितनी भी Frequency यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है ये उसके हिसाब से आगे बताता है कि इतनी स्पीड चल रही है। तो ये तो था इसका वर्किंग प्रिंसिपल। अब अगर हम बात करें इसकी थोड़ी सी adjustments के ऊपर, तो इसकी adjustments ऐसी होती है कि इसको फ्लाई व्हील के टीथ के बिल्कुल करीब लाकर हमें टाइट करना होता है, लेकिन इससे फासला रखना होता है जिसको हम एयर गैप कहते हैं। अगर ये बिल्कुल टच हो गया तो इंजन स्टार्ट होने की सूरत में ये फ़ौरन डैमेज हो जाता है। अगर इसको हम ज़्यादा दूर रखेंगे फासला तो ये अपना काम सही से नहीं करेगा। तो इसका एक स्पेसिफिक जो है वो एयर गैप की रेंज होती है, वो कितनी होती है, तो इसकी जो स्पेसिफिक रेंज है, रिकमेंडेड रेंज है, वो मिनिमम जो है 0.25 mm से और मैक्सिमम 1.02 mm तक होनी चाहिए। ये mm में, इसको आप इंचज़ में भी कन्वर्ट करके देख सकते हैं। ना ही ये ज़्यादा दूर हो इससे, ना ही बहुत ही करीब हो कि ये टच होने का ख़तरा हो जाए। तो इसको एक मखसूस एयर गैप के साथ टाइट कर दिया जाता है। इसके ऊपर चेकिंग नट होता है, उससे हम टाइट कर देते हैं, तो फिर ये कहीं पर भी मूव नहीं हो सकता। तो इसका एयर गैप इतना रखा जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके प्रोड्यूस होने वाले वोल्टेज के ऊपर। जैसा कि हमने बताया कि ये एसी सप्लाई प्रोड्यूस करता है, तो इसके मिनिमम वोल्टेज और मैक्सिमम कितने होते हैं। अच्छा, ये हम जो बात कर रहे हैं ये किसी स्पेसिफिक एक मैन्युफैक्चरर की बात नहीं कर रहे हैं, कोई सा भी, कोई सी भी कंपनी हो, MPU के एक स्टैंडर्ड वोल्टेज हैं, यानी कि मिनिमम वन वोल्ट एसी से लेकर मैक्सिमम फिफ्टी वोल्ट एसी तक ये प्रोड्यूस करता है। तो ये वोल्टेज वेरी किस सूरत में होते हैं, हमारे फ्लाई व्हील की स्पीड के ऊपर डिपेंड करते हैं। मसलन जब इंजन क्रैंक कर रहा है तो क्रैंकिंग आरपीएम जैसा कि हम जानते हैं कि कम होते हैं, यानी कि चार सौ से कम होते हैं, तो क्रैंक टर्मिनेशन हमेशा चार सौ के बाद रखी जाती है कि जब चार सौ आरपीएम पर इंजन की स्पीड आ जाए तो उसके बाद क्रैंक को टर्मिनेट कर दिया जाता है, यानी कि वो फ्यूल से रनिंग पर आ जाता है। अगर चार सौ से कम है, मसलन नॉर्मली जो हम देखते हैं जनरेटर्स में, इंजन्स में, वो सौ से डेढ़ सौ या पौने दो सौ आर पी एम तक रीच करते हैं। तो जब इंजन क्रैंक हो रहा है तो उस दौरान इसमें मिनिमम वन वोल्ट तो प्रोड्यूस होने चाहिए। जब वो वन वोल्ट प्रोड्यूस होंगे तो उसकी एक अपनी Frequency होगी कुछ ना कुछ। तो वोल्टेज और Frequency जब हमारे मॉड्यूल को जाएंगे, चाहे वो वुडवर्ड का है या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोलर लगा हुआ है जो कि स्पीड को मॉनिटर कर रहा है, उसको ये पता चल जाएगा कि वन वोल्ट उसको मिल गए, तो Frequency के हिसाब से वो इसका पता लगाएगा कि इंजन के फ्लाई व्हील की जो स्पीड है वो कितनी है। उसके बाद जब फ्यूल खुलना शुरू होता है तो फिर वो सिग्नल, हमारा जो गवर्नर होता है वो सिग्नल देता है फ्यूल सिस्टम को। फ्यूल सिस्टम के बाद इंजन की स्पीड बढ़ने लगती है। जैसी ही स्पीड बढ़ती जाएगी हमारे वोल्टेज बढ़ते जाएंगे। मान लेते हैं वन से फाइव वोल्ट हो गए, फिर टेन वोल्ट हो गए, फिर ट्वेंटी वोल्ट हो गए, तो एक रेटेड वैल्यू पर आकर इसके वोल्टेज जो है वो कांस्टेंट हो जाते हैं। मैक्सिमम जो बताया गया है वो फिफ्टी वोल्ट एसी तक इसकी रेंज होती है। तो ये इसके वोल्टेज की रेंज है। तो उम्मीद है आपको MPU के हवाले से कंफ्यूजन क्लियर हुई होंगी। इसका वर्किंग प्रिंसिपल जो कि फैराडे लॉ है उस पर ही काम करता है। इसका एयर गैप 0.25 से लेकर 1.02 mm तक रखना चाहिए।
एसी वोल्टेज जो इसमें प्रोड्यूस होते हैं वो मिनिमम वन वोल्ट मैक्सिमम 50 वोल्ट तक होने चाहिए। अगर आउट ऑफ रेंज है तो इसका मतलब है वो MPU आपका सही नहीं है, डिफेक्टिव हो चुका है। इसी तरह इसको हमेशा फ्लाई व्हील से एक फासले पर रख रख कर टाइट करना चाहिए। अगर तो ये बिल्कुल बहुत ही करीब हो गया या टच हो गया तो ये फ़ौरन डैमेज हो जाएगा, इसमें कोई इसके बचने का चांस नहीं होगा। अब अगर हम बात करें फ्लाई व्हील टीथ्स के ऊपर, तो ये भी हर इंजन में अलग अलग होते हैं। किसी में 136 होंगे, कहीं 186 होंगे। तो प्रोग्रामिंग करते वक्त हमें ये देखना होता है कि हमारे फ्लाई व्हील के टीथ कितने हैं, उसके हिसाब से हम इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉड्यूल में ईसीएम के अंदर उसकी प्रोग्रामिंग करते हैं ताकि कोई मिसमैच ना हो, जिससे स्पीड की जो है हमें रॉन्ग वैल्यू ना मिले। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करें। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।